नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है शार्दा स्वागत है आपका मोर टेस्टी फूड पर आज हम टर्मरिक टी बनाएंगे जो सर्दियों में हमारे पेट में होने वाली गैस और एपच की समश्या से शुटकारा दिलाने में तो हेल्प करती है साथ ही इसकिन प्रॉब्लम में भी ह अमें बहुत ही हेल्प करती है सो बनाना शुरू करते हैं तर्मरिक टी अब मैं आपको हल्दी का पेड़ भी दिखा रही हैं देखिए यह इस तरह का पेड़ होता है और इसके तने में नीचे हल्दी की गाण्ठे निकलती हैं इसकी पतियां केली की तरह ही मिलती-जुलती ह यहां आपको ऐसी जानकारी के लिए दिखा रही हैं तर्मरिक टी बनाने के रिए यहां यह मैंने कच्ची हल्दी ली है जो सर्दी में मार्कीत में आसानी से मिल जाती है यह चे साथ काली मिर्च ली है दो हरी इलाइची ली है एक छोटा टुकड़ा दाल चीनी का आधा इन च से पहले यहां मैंने गैस के उन पर एक भगोना रख दिया है और इसमें यह बदेज कंची फ्लेम हाई रखेंगे और पानी में उबा लाने देंगे पानी में उगाल आ चुका है इसमें काली मिष्ट डाल देंगे काली मिष्ट हल्दी के साथ मिलकर न्यूटिल्स को बोडी में एफ्जर्व करने में मदद करती है और ग्रेटिट अद्रक भी डाल देंगे अद्रक शिर्के दर्द के लिए बहुत पाइदे मन्द होता है पूदिना डालने से हल्दी से हो सकने वाली गर्मी को हमारी यह पूदिना बैलेंस करेगा और अब इसमें ग्रेटिट हल्दी है एक चमच इसे डाल देंगे अगर आपको कच्छी हल्दी ना मिले तो इसकी जगह आप हल्दी पाउडर भी एक चमच डाल सकते हैं अब इसे से इसे मिक्स करके और गैस की फ्लेम में सफ्लो करेंगे और इसे फांस निर्ट तक ढपकर पकने के लिए छोड़ देंगे प थे जा कि अलोब हैं पर पकते हुएंट मिन। हो अब हमारी फिलेवरा पुल है यह टर्मर्य टी बनकर तैयार है अब हम अपनी टर्र्मर्यchan टी को एक कप में छान लेंगे इसे ऐसे ही पिए तो बहुत ही बढ़िया है वरना इसमें हम एक चम्मत सहद भी डाल सकते हैं हमारी अनेक बुड़ों वाली आयुरुवेदिक टर्मरिक टी बनकर तयार है इसे सुभह खाली पेट और रात को सोने से पहले पिया जा सकता है अग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें पास में जो बैल आइकोन है उसे प्रेस करना ना भूले जिससे वीडियो की नोटिफिकेशन आपने पास जल्दी से जल्दी पहुंच सके थैंक्स फर वोचिंग माई वीडियो